दोस्तों, आखिरकार एक बहुत बड़ी मीटिंग जो है वो हुई है और वो हुई है प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर modi के बीच में। पाँच साल लगे पचास मिनट की इस मीटिंग को।
लेकिन जब ये मुलाकात हुई है तो प्रधानमंत्री narendra modi ने दो टूक चीन को याद दिला दिया है कि अगर रिश्ते बेहतर होने हैं तो उसके लिए बॉर्डर पर हालात सामान्य होने।
सीमा पार पिछले चार वर्षों में उत्पन्न हुए मुद्दों पर बनी सहमति का हम स्वागत करते हैं। सीमा पर शांति और स्थिरता बनाए रखना हमारी प्राथमिकता रहनी चाहिए। म्यूचुअल ट्रस्ट, म्यूचुअल रिस्पेक्ट और म्यूचुअल सेंसिटिविटी हमारे संबंधों का आधार बने रहना चाहिए।
और ये बहुत ज़रूरी समझते थे चाइनीज़ की बायलैटरल मीटिंग हो शी जिनपिंग के साथ, इसलिए ये you know जल्दी जल्दी से अनाउंसमेंट करो और uh, ये लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल पे थोड़ा सा ईजी कर दो मामला और ट्वेंटी ट्वेंटी के पेट्रोल।
इंडिया कल को अगर चाइना पंगे लेगा तो चाइना को उसी की भाषा में सबक सिखाने की हिम्मत रखता है। ये चीज चाइना कैलकुलेट कर ही नहीं पाया।
चाइना जैसी कंट्री जो कम्युनिस्ट कंट्री, आपको मालूम है कभी भी कम्युनिस्ट पीछे नहीं हटते हैं। अगर कम्युनिस्ट कंट्री जैसी कंट्री को हमने पीछे हटा दिया, वो भी इस दुनिया की सेकंड लार्जेस्ट इकोनॉमी।
मायने में भी ये काफ़ी ख़ास है क्योंकि दो हज़ार बीस में जो घटना घटी थी सीमा पर गलवान में, लद्दाख के गलवान में, उसके बाद से मुलाकात नहीं हुई थी और पाँच साल के बाद ये मुलाकात हुई है।
राज्य है वो भारत के साथ पिछले कुछ समय से बिहेव कर रहा है। टाइम आ चुका था कि भैया भारत को भी उसी तरह का एक मैसेज डीप स्टेट को भेजना पड़ेगा।
भारत ने फिर से जो है अपना कार्ड प्ले कर दिया है। जी बिल्कुल, हम बात कर रहे हैं आज brics समिट के अंदर होने वाली मुलाकात की, जिसके ऊपर अमेरिका, जापान, पाकिस्तान, दुनिया भर की लीडरशिप की नजरें थी कि क्या शी जिनपिंग और modi साहब की क्या मुलाकात होगी, क्या रशिया सक्सेसफुल हो जाएगा जो रशिया चाहता था कि वो अमेरिका को प्रेशराइज करे, वेस्ट को एक सीक्रेटली मैसेज दे कि आप जितने भी सैंक्शन पंद्रह हजार सोलह हजार के करीब सैंक्शन अगर आप रशिया पे लगाते हो तो रशिया स्मार्टली जो है brics से एक मैसेज क्या देने वाला है। तो मैसेज ये आया है कि पांच साल के बाद modi साहब और शी जिनपिंग ने पचास मिनट की मुलाकात की और ये हाथ मिलाने के लिए पांच साल तक वेट करना पड़ा। बहुत बड़ी डिप्लोमेटिक विन समझी जा रही है। और साथ साथ अगर बात की जाए तो आ, इंडिया क्या चाहता है, चाइना के साथ ताल्लुकात को नॉर्मलाइज करना चाहता है। इंडिया ने क्या पैगाम दिया इस पचास मिनट की स्पीच में कि हम जो है ग्लोबल पीस चाहते हैं और ये पूरी दुनिया को पता है कि जब तक चाइना और इंडिया एक नहीं होते ग्लोबल पीस को कहीं ना कहीं पे थ्रेट रहता है। तो इतनी बड़ी अचीवमेंट brics समिट, क्योंकि सोलहवां समिट हो रहा है कजान के अंदर, रशिया होस्ट करवा रहा है। रशिया भारत का बहुत ही प्यारा, बहुत ही खूबसूरत फ्रेंड है और वाकई रशिया ने ये साबित किया है कि उससे अच्छा और सगा दोस्त भारत का कोई नहीं, क्योंकि जो चीन को modi साहब के सामने बिठा सकता है वो सिर्फ व्लादिमीर पुतिन ही कर सकते हैं। ये अपडेट करें, ये पांच साल लगा दिए modi साहब ने पचास मिनट के लिए, क्या कहेंगे?
शाइला जी माफ कीजिएगा, मोदी साहब ने पचास मिनट के लिए पांच साल नहीं लगाए।
जी।
जो आज तक कभी नहीं झुका था, जो कभी कदम पीछे नहीं हटाता था, चार साल बाद उसने कदम पीछे हटाए, तब जाके पचास मिनट मिले।
हम्म। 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 हम्म, जबरदस्त।
इस मैसेज को इस तरीके से पढ़ेंगे तो मुझे लगता है ज्यादा अच्छा लगेगा।
हम्म, ठीक हो गया।
हमारे को चाइना से कोई ये नहीं था, ठीक है बिजनेस एज यूजुअल चल रहा था, हमारा काम चल रहा था।
हम्म।
डर इंडिया को थोड़ा है, चाइना को है।
हम्म।
अब इस चीज का नहीं है कि ठीक है जी इंडिया से लड़ाई होगी तो क्या होगा ना, चाइना को डर किसका है? चाइना को डर है अमेरिका का।
ओ।
कि इस चीज के अंदर हमें मानना पड़ेगा कि अमेरिका चाइना के पीछे पड़ चुका है।
दोस्तों, आखिरकार एक बहुत बड़ी मीटिंग जो है वो हुई है और वो हुई है प्रेसिडेंट शी जिनपिंग और प्राइम मिनिस्टर मोदी के बीच में। पाँच साल लगे पचास मिनट की इस मीटिंग को, पाँच साल लगे। फॉर्मल मीटिंग है ना, वैसे तो साइड लाइंस पे खलोते खलोते इधरों आए उधरों आए, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ ਮੇਰਾ, ਕੀ ਹਾਲ ਹੈ, that that was going on from the question was कि ये जो कजान में मीटिंग हुई है, ये समझ लें कि this is called you know a diplomatic thaw। ठीक है जी, uh, दोनों मुल्कों के जो लीडरशिप है वो एक प्रॉपरली uh, उनकी मुलाकात हुई। पाँच साल के बाद पचास मिनट की मुलाकात हुई है। दोनों मुल्क एग्री किए हैं, जो चीज़ समझने वाली है इसको समझें, दोनों मुल्क एग्री किए हैं कि नॉर्मलाइजेशन की तरफ जाना है, नॉर्मलाइजेशन। और मज़े की बात यह है कि प्राइम मिनिस्टर मोदी हिंदी में बोल रहे थे, शी जिनपिंग चाइनीज़ में बोल रहे थे। प्राइम मिनिस्टर मोदी के साथ एक लड़का बैठा था यंग दाढ़ी वाला, वो ट्रांसलेट कर रहा था चाइनीज़ में। डॉक्टर जयशंकर जो थे, he was not excited, थके लग रहे थे। जो डोवल साहब बैठे हुए थे वो ट्रांसलेटर की उस तरफ, वो थोड़े एक्साइटेड नज़र, या वो भी उस तरह एक्साइटेड नहीं थे, लेकिन he was very anxious and like उनके चेहरे पे हल्की हल्की इधर हंसी निकलती थी उनकी। लेकिन the question is Doctor Jaishankar was very very जैसे कहेंगे ना स्ट्रेट फॉरवर्ड, सीधा खलोता है, टॉप डिप्लोमेट है। तो बहरहाल ये जो uh, दोनों मुल्कों ने क्या कहा है कि जनाब हमारे बगैर अमन जो है वो नहीं हो सकता। Peace is required for the bilaterals and peace is required for you know uh, for the for the people of the region and for the people of the world, for global peace. So India ये समझता है कि हमें इस चीज़ों में नहीं जाना, we need global peace. हम ग्लोबल पीस की बात करते हैं और ग्लोबल पीस के लिए जो चीज़ इंपॉर्टेंट है वो क्या है? ग्लोबल पीस के लिए चीज़ इंपॉर्टेंट है कि हम आपस में एक दूसरे के साथ बात करें। अगर हमने बात ना की तो then it is going to be a problematic thing. So वो बात करना चाहते हैं। मैं समझता हूँ कि ये आज की जो ऑप्टिक्स हैं This comes from India's serious diplomacy, patience. They have shown patience diplomacy in diplomacy. और uh, जिसे कहते हैं ना कि वो लफ्ज़ तो इतने बड़े नहीं हैं, लेकिन वही बात की है जी, for the peace and tranquility on the border, so on so forth, मतलब इस तरह के जो अल्फाज जो हैं। और सबसे बढ़ के बात जो, they have spoken on strategic communication. We have to keep our doors, we have to keep channels of strategic communication open. Channel जो हैं, और इससे देखिए strategic communication जो होती है ना, it means we have to talk on everything and we have to talk at the bigger platforms and we have to talk at the president level or the chief executive level and needs to come down. So we have to talk on everything. जैसे इंडिया अमेरिका को कह रहा है ना, comprehensive global strategic partnership, a partnership which is required, a partnership which is required, comprehensive दुनिया के हर कोने के लिए। In the same fashion, India is asking for a strategic communication. By strategic communication, they mean that we have to talk more to avoid miscalculation. Because if we talk more, we engage more, we speak more, we uh, everyone in our system meets, the militaries meet, the diplomats meet, the civil society meet, तो उनको ये चीज़ है। और सबसे बढ़ के when it comes to, अच्छा एक लफ्ज़ है म्यूचुअल सेंसिटिविटी। इंडिया उन मुल्कों को ये कहता है, या ये चाइना को कहता है, या उन मुल्कों को कहता है जिधर चाइना का इन्फ्लुएंस ज़्यादा हो। आप देख लें सारी स्टेटमेंट्स निकाल के, whenever there was a problem between Maldives and India, it was a word mutual sensitivity.
China Bharat के जो ट्रेड है उसको बढ़ाना चाहता है। हम अभी एक सौ दस एक सौ पंद्रह बिलियन डॉलर्स के लेवल पे है, मगर अमेरिका के साथ उनका ऑलमोस्ट आठ सौ बिलियन लेवल पे है। तो हमारी बढ़ाना है ताकि अमेरिका के सैंक्शंस आएंगे तो बफर चाहिए उनको। तो ये सब उनके प्रॉब्लम्स है, इसके चलते हुए वो भारत के साथ थोड़ा नॉर्मलाइज करना चाह रहा है। वैसे तो रशिया के भी इसमें हाथ रहेगा, क्योंकि आ, शायद शी जिनपिंग आ रहा है तो modi भी नहीं जा सकते, फिर वो मना कर देंगे तो क्या हो जाएगा, फिर जयशंकर जाएंगे उधर जैसे एस सी ओ में हुआ। तो ये चीज ना होना है, तो व्लादिमीर पुतिन भी उसके ऊपर कुछ दबाव दबाव डाला है, इसके चलते हुए ये हुआ है। तो भारत भी क्या है, सोच सोच के हम चाइना के साथ रिश्ता आगे लेके जाएंगे, इतना कोई जल्दबाजी नहीं करेंगे, कोई इमोशनल रिस्पॉन्स नहीं होगा। अब जो डिक्लेयर किया आ, हमारी विदेश मंत्री जयशंकर जी जो डिक्लेयर किया और चाइना की स्पोक्स पर्सन के डिक्लेरेशन में थोड़ा अंतर है, तो इसको अभी देखेंगे क्या होगा फाइनली, बट फिर भी पॉजिटिव स्टेप तो है। इसके चलते हुए हम brics में modi ji गए हैं, फिर इनसे भी मिले हैं, फिर आगे रणनीति क्या होगी ये तो कैमरा के सामने तो नहीं होगा, कैमरा के पीछे ही होगा। व्लादिमीर पुतिन से तो ऑलरेडी मिल चुके हैं, फिर शी जिनपिंग से भी मिले हैं, अभी अभी वो मीटिंग खत्म हुआ है। तो फिर इसके जो इंटरनल इश्यूज है धीरे धीरे से हमें पता चलेंगे। मगर बेसिकली क्या है, दो हज़ार बीस जून से पहले जो स्थिति थी उसको दोबारा रिस्टोर करने का अब कोशिश करेंगे। शायद वो जो टिकटॉक विकटॉक हमने बैन किया वो तो हम बैन हटाने वाला नहीं है, मगर थोड़ा इनका वीजा देना, इनको फ्लाइट्स, डायरेक्ट फ्लाइट्स आना, इनकी इन्वेस्टमेंट्स भारत में जो आएगा, ऑलरेडी संजीव सान्याल जो इकोनॉमिक एडवाइजर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, उनका ऑलरेडी बयान है, हमने आपने सुना होगा। फिर हमारी बजट में भी हमने कहा है कि चाइनीज इन्वेस्टमेंट हम welcome करेंगे, मगर हम सोच सोच के उसको एक्सेप्ट करेंगे, तो वो सब फिर नॉर्मलाइज हो जाएगा, थोड़ा आगे चलेंगे, मगर रुक रुक के, देख देख के, सोच सोच के हम जाएंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। रशिया के साथ तो वैसे तो भारत का जरूरत है उनको। अब ऑप्टिक्स देखिए, ऑप्टिक्स में शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन में शहबाज शरीफ बीच में खड़ा था और रशिया और चाइना को उसके आजू बाजू में रखा, जयशंकर जी को कहीं कोने पे डाल दिया। उसके उल्टा आप देखेंगे यहाँ कजान में व्लादिमीर पुतिन सेंटर में खड़ा है, एक साइड चाइना और एक साइड भारत को रखा है।
के प्रीमियर शी जिनपिंग और इंडियन प्राइम मिनिस्टर modi के दरमियान वन ऑन वन यानी बायलैटरल मुलाकात। और वो जो मुलाकात है वो मुलाकात इसलिए इम्पोर्टेंट है कि उससे पहले आज इंडियन फॉरेन जो सेक्रेटरी हैं उनकी तरफ से कहा गया कि जी जो एल ए सी पे मामलात ख़राब थे वो बड़ी हद तक तय हो गए। उन्होंने एक बड़ा, ये जो उनके फॉरेन सेक्रेटरी हैं चाइना में गालिबन इंडिया के एम्बेसडर भी रहे हैं। अच्छा, वो डेस्पैंग और डैम चौक के ऊपर इशू खड़ा रह गया था, बाकी जगहों पे कुछ डिसएंगेजमेंट हुई थी लेकिन वो बात बन नहीं रही थी कुछ। उसके बाद जो आ, उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं जयशंकर, उन्होंने जो है कुछ देर पहले ये एन डी टी वी से उन्होंने आ, उनकी कुछ समिट हो रही है एन डी टी वी की गालिबन, तो वहाँ पर उन्होंने कहा कि जो आ, ये मामलात हैं यानी बैक टू ये अट्ठाईसवीं ट्वेंटी बैक टू दो हज़ार बीस पेट्रोलिंग पे हम।